Hello everyone, welcome to learner bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास एट्थ इंग्लिश की बुक का chapter seven a visit to Cambridge के क्वेश्चन आंसर्स। पहले हम वर्ड मीनिंग देख लेते हैं। तो एस्ट्रोफिजिसिस्ट कौन होते हैं? तो scholar of astrophysics, branch of physics dealing with stars, planets etcetera. तो जो टेरेस्ट्रियल बॉडीज़ होती है, जैसे कि स्टार्स हो गए, प्लैनेट्स हो गए, मिटियोर, एस्टेरॉइड्स वगैरह, जो कि चीज़ें स्पेस में होती हैं, वो सारी की सारी चीज़ों को जो स्टडी करते हैं उनको हम एस्ट्रोफिजिसिस्ट बोलते हैं। नेक्स्ट है बॉयंट। बॉयंट होता है इंटें-, इंटेंसली एक्टिव एंड वाइब्रेंट, जो काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेंट होता है, मतलब जो मूव करता रहता है ना हमेशा, उसको हम, अ, बॉयंट बोलते हैं। Torso, upper part of the body, body का जो आपके लेग से ऊपर का पार्ट होता है, पेट से ऊपर, मतलब पेट को कवर करके ऊपर वाला पार्ट, वो हमारा क्या होता है, टॉर्सो होता है। फिर है इंसेंडिसेंस, इनर ग्लो और लाइट। तो मतलब, अ, जो एक इंसान की भीतरी चमक होती है ना, वो होता है इंसेंडिसेंस। नेक्स्ट है accessories, not essential but extra through decorative. तो देखो एसेसरीज होते हैं ना, जैसे कि आप हेयर एसेसरीज होते हैं, आपकी पिंस हो गई, फिर जैसे कि मान लीजिए जूड़ा बना रहे हैं तो उसमें जूड़े के क्लिप हो गए, जूड़े का डेकोरेटिव मटेरियल, गजरा वगैरह, तो उसको हम एसेसरी बोलते हैं। इन्फ्लेक्शन, इन्फ्लेक्शन होता है rise and fall of voice in speaking. तो मतलब, अ, वॉइस जो है ऊंची उठ रही है, नीची हो रही है, तो जैसे हमारी फीलिंग्स के साथ कभी हम तेज़ बोलते हैं, कभी धीरे बोलते हैं, तो वही होता है इन्फ्लेक्शन। नेक्स्ट है क्लिश, क्लिशे, या फिर आप बोल सकते हैं क्लिशे एक फ्रेज होती है कि मतलब जैसे कि, अ, नाच न जाने आंगन टेढ़ा टाइप की ये सारी जो फ्रेजेस होती हैं। ग्लीफुली मतलब बहुत हैप्पीली, काफ़ी खुशी से। क्लॉस्ट्रोफोबिक, क्लॉस्ट्रोफोबिक क्या होता है? वेरी स्मॉल एंड सफोकेटिंग, मतलब अगर किसी इंस-, मतलब कुछ लोग होते हैं ना जिनको बहुत ही बंद कमरों से या फिर छोटी जगह से डर लगता है, तो वो होते हैं क्लॉस्ट्रोफोबिक। अब नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन आंसर्स। पहला है, did the prospect of meeting Stephen Hawking make the writer nervous, if so why. Prospect मतलब ये जो बात थी कि स्टीफन हॉकिंग से मिलना है, जो राइटर हैं उन, वो इस बात से नर्वस हो गए थे, तो भाई क्यों हो गए थे? तो देखिए इसका आंसर है, the writer felt nervous because he was doubtful whether he would be granted the interview. तो नर्वस इसलिए थे क्योंकि, अ, वो सोचते थे उनको इंटरव्यू लेने दिया जाएगा नहीं दिया जाएगा, यही सब वो सोच रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, did he at the same time feel very excited, if so why. तो राइटर जो थे, जो स्टीफन हॉकिंग से मिलने वाले थे, उनको ये भी लग रहा था पता नहीं इंटरव्यू मिलेगा या नहीं मिलेगा, और फिर ये लग रहा था, आ, कि अगर मिलेगा, बात हो पाएगी तो कितना अच्छा लगेगा, एक्साइटेड थे, अगर थे तो क्यों थे भाई। तो इसका आंसर हो जाएगा, he felt excited at the same time because he had been there to see professor Hawking for half an hour. तो एक्साइटेड थे कि भाई इतने बड़े प्रोफेसर हैं, पूरी दुनिया उन्हें मानती है स्टीफन हॉकिंग्स को, Stephen Hawking, not Hawkins, Stephen Hawking को। तो आधे घंटे उनसे बात करेंगे तो कितना अच्छा होगा, ये सब वो सोच के एक्साइटेड भी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, guess the first question put to the scientist by the writer. तो साइंटिस्ट पे जो पहला क्वेश्चन राइटर ने रखा था वो क्या था? तो the writer's first question might be about Hawkins disability and how he had accepted it. तो गेस करना है ना हमें कि हमें पहला क्वेश्चन भाई क्या पूछा होगा। तो पूछा होगा कि स्टीफन हॉकिंस जो अब व्हील चेयर पे हैं, मतलब अब तो उनकी डेथ हो गई है, तो जब वो मिले थे तो व्हील चेयर पे थे, मतलब हमेशा रहे थे वो, ट्वेंटी टू की एज से उनको पैरालिसिस हो गया था, फिर वो बोल भी नहीं पाते थे। तो मतलब कैसा फील करते हैं वो इस बारे में और किस तरह से उन्होंने अपनी डिसेबिलिटी को, ये जो है बात, उसको एक्सेप्ट किया था। फिर देखिए नेक्स्ट है, I could feel his anguish, what could be the anguish. Anguish जो होता है कि आ, मतलब कि क्या वो सोच रहे हैं, एक टेंशन या थोड़ी सी प्रॉब्लम, ये वाली चीज़, तो इसका क्या मतलब है? तो इसका आंसर है Professor Hawking's mind was full of great ideas but he could not speak them clearly and forcefully. तो वही है एंग्विश का मतलब एक आ, आप कोई काम करना चाहते हैं बट आप वो काम कर नहीं पाते हैं, तो एक चिड़चिड़ाहट सी होती है मन में। तो प्रोफेसर जो हॉकिंस थे, प्रोफेसर हॉकिंग थे, वो काफ़ी उनके माइंड में बहुत सारे आइडियाज़ थे बट वो सिर्फ एक मशीन की हेल्प से ही उसको बोल पाते थे, आप दूसरों को बता पाते थे। तो यही एक उनका एक एंग्विश था। और जो राइटर हैं उनको भी किसी फॉर्म की डिसेबिलिटी है, तो वो कहते हैं कि वो समझ सकते हैं कि जो स्टीफन हॉकिंग है उनको कैसा फील होता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the scientist message for the disabled. Scientist जो थे उनका मैसेज क्या है डिसेबल्ड लोगों के लिए? डिसेबल्ड देखिए अच्छा वर्ड नहीं है, डिफरेंटली एबल्ड आप कह सकते हैं, या फिर हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने जो वर्ड दिया है दिव्यांगजन, वो वो एक अच्छा वर्ड है। तो उसका आंसर हो जाएगा, देखिए, Professor Hawking's message for the disabled is that they should concentrate on what they are good at. It is foolish to try to copy normal people. तो वो ये कहते हैं स्टीफन हॉकिंग कि देखिए डिसेबल्ड लोग जो हैं जिस चीज़ में भी वो अच्छे हैं उस पर कंसंट्रेट करें, उस पर ध्यान दें। और ये बहुत ही बेवकूफ़ी भरी चीज़ है कि वो जो नॉर्मल से जो हर सब सेम ही होते हैं, कुछ ही लोग होते हैं जो स्पेशल होते हैं या फिर क्या आप कह सकते हैं डिसेबल्ड होते हैं, तो वो नॉर्मल लोगों की तरह बनने की कोशिश ना करें और वो जिस चीज़ में अच्छे हैं उस चीज़ पर वो फोकस करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why does the writer refer to the guitar incident. Writer जो है गिटार इंसिडेंट के बाद को क्यों रेफर करते हैं? तो इसका आंसर है, the writer spend many years trying to play a big Spanish guitar. One night he loosened the string forcefully, sorry joyfully. This incident support the idea that disabled people should practice only what they are good at. तो ये है कि राइटर क्या रेफर करते हैं गिटार के इंसिडेंट से कि कई साल पे उन्होंने कई साल बिता दिए, जो राइटर है कहते हैं कि बड़ा सा स्पेनिश गिटार को सीखने में, मगर एक रात उन्होंने लूज़ कर दिया, मतलब कि भाई अब नहीं बजाना इसे, जॉयफुली खुशी खुशी इस इंसिडेंट से ये पता लगता है कि जो डिसेबल पीपल है, फिर कोई भी है, भाई सिर्फ डिसेबल नहीं, आप, मैं आप लोगों से अगर सबको डायरेक्टली जानती तो मैं ये भी आपसे कहती कि आप लोग जिस चीज़ में अच्छे हैं आप उसे आइडेंटिफाई करिए और आप उसी चीज़ के पीछे लगिए। अब देखिए नॉर्मल सी बात है, अगर एक मछली सोचे कि वो उड़ नहीं पाती है और पूरी ज़िंदगी उसी के लिए वो रोती रहे, तो और एक चिड़िया सोचे कि वो तैर क्यों नहीं पाती है, तो देखिए हमें वो काम करना चाहिए जिसमें हम अच्छे होते हैं। अगर हम वो काम करते हैं ना तो हम बहुत आगे जाते हैं। तो इसीलिए ना आप हर समय दूसरों से कंपटीशन मत करा करिए कि वो स्पोर्ट्स में अच्छा है या फिर वो पढ़ाई में अच्छा है या फिर वो कितनी ब्यूटीफुल है या वो जो भी है, है ना। तो आप ये वाली चीज़ें अपने दिमाग में मत रखा करिए। हर किसी में कोई ना कोई टैलेंट ज़रूर होता है, बस आपको उसको पहचानने की ज़रूरत होती है। तो वीडियो कैसा लगा? और हाँ देखिए एक्चुअली क्या है, थोड़े कम मैं वीडियोस बना पा रही हूँ, छोटे और ज़्यादा कुछ आ, मतलब क्वेश्चन नहीं आपको बता पा रही हूँ क्योंकि मेरे भाई की मैरिज है, तो उस वजह इस वजह से काफ़ी बिज़ी रहती हूँ आजकल मैं, तो टाइम नहीं मिल पा रहा है ज़्यादा। आगे धीरे थोड़े टाइम में ही कंटिन्यू करूँगी और ये चैप्टर के भी आगे के और क्वेश्चंस भी मैं बना दूँगी। तो thank you.